तो यहाँ पर हमारे पास बिल्कुल एक छोटा सा नन्हा मुन्ना सा प्रश्न है, लेकिन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग प्रश्न है, रोचक प्रश्न है। और जरा देखिए प्रश्न क्या है हमारे पास। प्रश्न है गुणनखंड प्रमेय से किस सहायता से हमको साबित करना है कि x plus ए जो है वो एक गुणनखंड होगा x to the power n, a to the power n के, जहां पर n जो है कोई धनात्मक विषम संख्या है। एक बात यहां पर क्लियरली समझो कि अगर हम लिखते हैं ऐसा कि माइनस एक और इस पर पावर n लिखते हैं, n कोई भी विषम संख्या होगा, जैसे माइनस एक पावर तीन ले लो, माइनस एक पावर पांच ले लो, माइनस एक पावर छह ले लो, ठीक है, तो हमेशा इसका मान क्या होगा, या माइनस एक पावर n ले लो, n कोई विषम संख्या है, तो यहां पर हमेशा इसका मान किसमें होगा, नेगेटिव में ही आएगा, छह नहीं होगा बाबू, सात लेते हैं, तो हमेशा इसका मान क्या होगा, नेगेटिव में, यानी कि ऋणात्मक मान ही आने वाला है। इतनी बातें समझ में आ गई, इतनी बातें समझ में आ गई। अच्छा एक बात बताना हमको, अगर एक पर पावर हम n लिखते हैं, n कुछ भी हो सकता है, है ना, तो क्या मान होगा इसका? देखो एक पर पावर कुछ भी डालो उससे कोई बहस नहीं है, हमेशा ये एक ही रहने वाला है। बस अगर ये माइनस में एक है, अब इस पर पावर n डालते हैं तो n यदि सम संख्या होता है तो यहां पर प्लस में एक होगा, और n यदि विषम होता है तो यहां पर ये माइनस में एक होगा। ठीक है जी, समझ में आ गया बात। अब ये समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं। तो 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 क्या करना है हमको, तो हमारे पास एक बहुपद दिया हुआ है, मान लेते हैं, माना कि p of x बराबर a to x to the power n then a to the power n, और दिया है बाबू कि n कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है, n हमारा विषम पूर्णांक के विषम संख्या ही है। आ जाओ जी, अब कह रहा है कि दिखाओ ये x plus ए जो है इस वाले बहुपद का गुणनखंड होगा। आओ दिखाते हैं। तो x plus ए है ना, x plus a p of x का गुणनखंड होगा। ठीक है, कब होगा गुणनखंड, जब p of minus ए बराबर हो जाएगा जीरो। ठीक है, अगर माइनस ए रखते हैं इस वाले बहुपद में हमको जीरो आ जाता है तो गुणनखंड हो जाएगा, नहीं आएगा तो नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारे पास p of x बराबर क्या दिया है, x to the power n plus a to the power n। ठीक है जी, आ जाओ, p of minus ए यहाँ पर रखना है तो x के जगह पर हमको माइनस ए रखना है, यहाँ पर पावर आ जाएगा n plus a to the power आ जाएगा। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब यहां पर हम क्या कर रहे हैं, a to the power n common ले रहे हैं, यहां पर बच जाएगा वन पर पावर n plus माइनस वन पर पावर एन और प्लस वन पर पावर एन, ये बच जाएगा। हमने पहले ही कहा कि वन पर पावर कुछ ही हो, होगा वन ही, बस फर्क सिर्फ इतना है कि अगर एन पर पावर कोई विषम संख्या है और एक माइनस में है तो वो माइनस में ही रहेगा, और एन एक पर अगर सम संख्या प्लस में है तो प्लस में तो रहेगा ही। तो ए पर पावर एन, यहाँ पर एक पर पावर एन है, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब हो जाएगा बेसिकली यहाँ पर माइनस एक और ये प्लस एक, a to the power n और इंटू माइनस एक और प्लस एक कितना होगा जीरो, और ये हो गया तुम्हारा जीरो। जीरो के किसी भी संख्या से गुना करते हैं तो जीरो आता है। इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि p of minus ए बराबर जीरो आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे p of minus ए बराबर जीरो आ रहा है, अतः p of x का गुणनखंड क्या है, x plus ए है। ये हो गया तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 17 यहां से कंप्लीट। चल बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।